नमस्कार साथियों, मैं गिरधारी Examपुर में आपका हार्दिक स्वागत है। और हम जैसा कि Exampuर Tricks चैनल पर जो है Tricks पढ़ रहे हैं, उसमें आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी सारी चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट होती है। तो आज हम जो ट्रिक पढ़ने वाले हैं वो राज्यपाल के अनुच्छेद, राज्यपाल के अनुच्छेद जो है आर्टिकल वो बहुत कठिन याद होते हैं। तो आपको जो दोस्तों एक ट्रिक के माध्यम से जो है चीज़ें याद करनी है। वैसे जो राज्यपाल है या राज्य जितना भी आर्टिकल है भाग सिक्स में जो है एक सौ तिरपन से एक सौ वन सिक्स सेवन तक जो है यहाँ पर प्रावधान किया गया है, ठीक है। और आप जानते हो राज्यपाल जो है राज्य का एक कार्यकारी प्रमुख या फिर एक संवैधानिक मुखिया होता है, ठीक है। इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं और जो ट्रिक अपनी है वो ट्रिक क्या है आपको ध्यान से सुननी है। रा का नी का यो स और च, अक्स सीसम सी स और एम, इस तरीके से जो है ट्रिक बनेगी। और टोटल जो आर्टिकल है अपन 164, एक सौ तिरपन से लेकर 164 आर्टिकल जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम में, विशेषकर जो राजस्थान का आरएस हो गया, स्टेट पीसीएस हो गया, वहां पर ऐसे क्वेश्चन जो है एमसीक्यू फॉर्म में जो है आ जाते हैं। तो देखो हम स्टार्ट करते हैं शुरू से, और सब जो है आप अपनी नोट कर लेना कॉपी में। रा, थोड़ा इसको मैं जूम कर देता हूं ताकि आपको दिख जाए अच्छे से, और 100% जो है यहां से क्वेश्चन आते हैं। तो पहला मतलब है रा, यानी आर्टिकल एक सौ तिरपन में क्या लिखा गया है कि राज्यों के राज्यपाल होंगे। राज्यों के जो है राज्यपाल, यानी राज्यपाल जो है वो एक संवैधानिक पद है और आर्टिकल एक सौ तिरपन में जो है इनकी परिभाषा है राज्यों के राज्यपाल। फिर बात करते हैं आर्टिकल 154, तो ये रा जो है आपको ऐसे याद करना है। फिर अगली आती है रा का, का का मतलब होता है राज्यों की कार्यपालक शक्ति। अब यहां से आप कंफ्यूजन मत हो जाना कि राज्यपाल का कार्यकाल और कार्यपालक शक्ति। तो पहले जो है संविधान में राज्यपाल की कार्यपालक शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है और फिर लास्ट में जो है कार्यकाल दिया जाता है, ठीक है। तो राज्यों की कार्यपालक शक्ति जो है वो किसमें निहित होती है, सीधा सीधा एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मुख्यमंत्री, विधानसभा या फिर राज्यपाल या फिर जो है राजस्थान या उसके जो है हाईकोर्ट। तो क्या याद करोगे, राज्यों की जो कार्यपालक शक्ति है वो एक सौ चौवन आर्टिकल में और किसमें निहित होती है, राज्यपाल में। ऐसे ही केंद्र सरकार में जो है वो राष्ट्रपति में निहित होती है। इस शक्ति का मतलब क्या होता है कि जितने भी काम है, जितने भी अपॉइंटमेंट है, जितनी भी नियुक्तियां हैं, वो सारी की सारी जो है राष्ट्रपति केंद्र में और राज्य में जो है राज्यपाल करते हैं। फिर बात करते हैं नी, नी मतलब आर्टिकल 155 में राज्यपाल की नियुक्ति बता रखी है, राज्यपाल की जो है नियुक्ति दे रखी है।
उसके बाद बात करते हैं का, तो रा का नी का, का का मतलब होता है राज्यपाल का कार्यकाल, राज्यपाल का कार्यकाल। दोस्तों राज्यपाल को जो है अपॉइंट करना हो या उसको जो है ट्रांसफर करना हो या फिर वो त्याग पत्र जो है वो देता है राष्ट्रपति को, और जो शपथ है वो दिलाई जाती है जो भी स्टेट है उसके हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश है उनके द्वारा जो है उनको शपथ दिलाई जाती है, ये आपको ध्यान में रखना है। और राज्यपाल की जो नियुक्ति है वो किसके अंतर्गत है, आर्टिकल 155। तो रा का नी और का यहां तक अपन पहुंच गए। फिर बात करते हैं आर्टिकल 156। आर्टिकल 156 में जो है आर्टिकल 157, 157 में जो है राज्यपाल की नियुक्त होने के लिए योग्यता है, यानी राज्यपाल कौन कौन बन सकता है। वैसे जो राज्यपाल है वो अपने भारत का मुखिया होना चाहिए, यानी भारत का जो है एक सिटीजन नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु है वो 35 वर्ष होनी चाहिए। इसके अलावा ये भी प्रावधान किया गया है कि उस राज्य से जो है वो बिलोंग नहीं करना चाहिए, ठीक है। ऐसी चीजें जो है संविधान में दे रखी है। संविधान में दो ही बातों का वर्णन किया गया है कि राज्यपाल की जो कोई भी बनेगा उसकी अर्हताएं या क्वालिफिकेशन या योग्यताएं जो होगी वो क्या होगी, 35 वर्ष और जो है भारत का नागरिक ये होना चाहिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट की तरफ। तो ट्रिक जो है आप ध्यान में रखेंगे। अब हम पहुंच गए हैं यहां पर नी और यो, यो के बाद में जो आता है वो आता है अपने राज्यपाल की शर्तें। ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया है, राज्यपाल की शर्तें और राज्यपाल का जो है शपथ, ये आपको ध्यान में रखना है। तो आर्टिकल एक सौ अट्ठावन, आर्टिकल 158 में बात करें तो स, स मतलब राज्यपाल की शर्तें। वैसे तो शर्तों को ऐसे लिखा जाता है, लेकिन हमने जो है ट्रिक के माध्यम से इसको स ऐसे लिखा है, स सड़क वाला जो है वो। तो राज्यपाल की शर्तें जो है बनने के लिए क्या क्या होनी चाहिए वो पूछा गया आर्टिकल 158 में। फिर बात करते हैं स जो अपना है षटकोण, स जो है सलगम वाला, सलगम में दे रखा है आर्टिकल 159। आर्टिकल 159 में जो है राज्यपाल द्वारा शपथ ग्रहण, ये एग्जाम में पूछा गया है। ये एग्जाम में जो है क्वेश्चन पूछा गया है कि राज्यपाल द्वारा शपथ ग्रहण जो है आर्टिकल 159 में प्रावधान है, ठीक है, या फिर वहां पर जो है दर्ज किया गया, तो ये आपको ध्यान में रखना है। फिर बात करते हैं आर्टिकल 160 में जो है, आर्टिकल 160 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसमें कुछ अदर जो है बातें लिख रखी है वो अपने काम का नहीं है। अब हम स्टार्ट करेंगे 161। तो आपको जो है आर्टिकल 153 से लेकर 159 जो है वो लगातार याद करने, फिर उसके बाद में जो है 161 से लेकर हम याद करने वाले हैं 164, 164। तो पहले एक बार समझ लो, फिर अपन जो है इसको थोड़ा अच्छे से गाने के थ्रू जो है इसको समझते हैं, गाने के थ्रू जो है इसको समझते हैं। देखो स का मतलब क्या हो गया, अपना शपथ, और उसके बाद में स के बाद में क्या आता है, स, इस तरीके से याद करो, स फिर अपना स, फिर स और फिर अक्स और फिर त्र और ज्ञ। तो अक्स का मतलब होता है कि राज्यपाल को समाधान की शक्ति दी गई है। Very important, very important, veto power जो है वो दी गई है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, राज्यपाल को जो है समाधान की शक्ति, समाधान की शक्ति राष्ट्रपति को किस आर्टिकल में, वो भी आपको बतानी, क्या आर्टिकल 72, 11, 123 या फिर जो है 52, किस आर्टिकल में जो है राष्ट्रपति को जो है समाधान की शक्ति दी गई है। ऐसे ही जो है राज्य में अगर बात करें तो राज्यपाल को जो समाधान की शक्ति है वो आर्टिकल 161 में दी गई है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। फिर बात करते हैं सी, सी का मतलब है आर्टिकल 162 और राज्यपाल की या राज्य की कार्यपालक शक्ति की सीमा, उनकी जो है लिमिट कितनी हो सकती है, सीमा कितनी हो सकती है, उसके बारे में बात की है। तो रेड वाले जितने भी है वो आपकी ट्रिक के माध्यम से आपको याद करने हैं। फिर ये सबसे बड़ा आर्टिकल 163 और 164, ये आर्टिकल ये बताता है कि राज्यपाल और राष्ट्रपति की अगर तुलना करें तो आपने एक पढ़ा होगा बयालीसवां संविधान संशोधन, जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, उसमें जो है मंत्रिपरिषद के लिए राष्ट्रपति जो भी मंत्रिपरिषद सलाह देगी उसकी जो है राष्ट्रपति के लिए बाध्य कर देगी, लेकिन ऐसा राज्यपाल में प्रावधान नहीं है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि 163 आर्टिकल और 164, ऐसे ही केंद्र सरकार में देखें तो आर्टिकल 74 और 75 ये जो है संसदीय व्यवस्था को प्रावधान करते हैं, ये जो है संसदीय व्यवस्था को लागू करने का प्रयास करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। 163 में दे रखा है कि राज्यपाल को मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्री परिषद से सलाह लेनी होगी, ऐसे नहीं है कि अपने मन से काम कर लेगा, मंत्री परिषद जो है सलाह लेनी पड़ेगी, ये 163 में दे रखा है। 164 में दे रखा है कि राज्य मंत्री परिषद की विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी या जिम्मेदारी होगी। इसका मतलब ये हो गया कि जब भी जो है मुख्यमंत्री अगर त्यागपत्र दे देता है तो पूरी की पूरी जो है अपनी जितनी भी विधानसभा है वो पूरी की पूरी भंग हो जाएगी। तो राज्य मंत्रिपरिषद की विधानसभा के प्रति जो है सामूहिक जिम्मेदारी होगी। अब यहां पर पूछा जाएगा कि विधानमंडल हो सकता है क्या? विधानमंडल नहीं, विधानमंडल का मतलब क्या हो गया? विधानमंडल में तो विधानसभा और विधान परिषद दोनों आ गए, तो ये चीजें जो है आपको ध्यान में रखनी है। तो विधानसभा शब्दों का जो चयन है वो बड़े आराम से आपको करना है। ऐसे ही अगर ये क्वेश्चन आता कि केंद्र में मंत्रिपरिषद की लोकसभा के प्रति जो है सामूहिक जिम्मेदारी होगी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये टोटल जो है 164 तक आपको याद करने हैं। अब एक बार जो है मैं दोबारा आपको ट्रिक बता देता हूं, वो ट्रिक क्या कह रही है। ट्रिक ये बोल रही है, आपने जो है सलमान खान की एक मूवी का गाना सुना होगा, उसमें वो बोलते हैं रकानी कायो सस तेरे बिना तेरे लिए जीऊं बिना, इस तरीके से जो है गाना है। तो गाना गुनगुनाना है आपको, क्या गाना गुनगुनाना है? राकानी कायोसस अक्स और शीशम।
रा का नी का यो स और स एक साथ आते हैं, ये तीनों ही स एक साथ ही आते हैं। और शीशम, शीशम, ठीक है, ये आपको याद करना है। रा मतलब, रा मतलब राज्यों के राज्यपाल, यानी ये वाला राज्यों के राज्यपाल, का मतलब कार्यपालक शक्ति, नी मतलब नियुक्ति, फिर दूसरा का यानी कार्यकाल। यहां पर कंफ्यूजन हो गए, लेकिन यहां पर आपको भूलना नहीं है, ठीक है, ये वाला। उसके बाद में योग्यताएं या उसकी जो है अर्हताएं, और फिर बात करें तो अपना स, स मतलब जो है शर्तें, दूसरा स मतलब शपथ। तो शपथ जो है अगर आपको कोई पूछे आर्टिकल में तो आपको जो ये ट्रिक याद होगी तभी आप जो है सीधा शपथ पे आओगे, नहीं तो ये जो है आपको समझ में नहीं आएगा। रा का नी का यो का यो, फिर अपना स सड़क वाला, फिर स सरगम वाला, और फिर अक्स और शीशम, शीशम। तो ये जो है आपको ट्रिक याद करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर बात करें तो देखो यहां पर जो है शर्त हो गया समाधान। आर्टिकल 161 में जो है राज्यपाल को समाधान की शक्ति, फिर जो है आर्टिकल 162 क्या कहता है, 162। अब देखो यहां पर आपको ये दिक्कत हो सकती है कि 160 छोड़ देना, 160 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसकी ट्रिक नहीं बनानी। तो आपको 153 से लेकर 159 और फिर आपको 161 से लेकर 164। अब कुछ और भी आर्टिकल बचे हैं, लेकिन क्लास जो है थोड़ी छोटी रखनी है, इसलिए क्या है अपन जो है बाद में जो है वो आर्टिकल डिस्कस करेंगे। उसके बाद बात करें तो सी मतलब सीमा, सी मतलब सीमा, और फिर उसके बाद में एक आता है स और स, स मतलब सलाह। किससे सलाह? कि राज्यपाल को मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद से सलाह लेनी होगी। और 164 में राज्य मंत्रिपरिषद की विधानसभा के प्रति सामूहिक जिम्मेदारी होगी। तो म का मतलब मंत्रिपरिषद और यहां पर क्या है सलाह, तो सलाह पहले ली जाती है और फिर उसके बाद में मंत्रिपरिषद। तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है आपको बढ़िया से और सबको बताना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पॉलिटी की और भी कुछ जो है अपन ट्रिक लेके आएंगे। तो जय हिंद, जय भारत, जय Examपुर, कर विजय Examपुर।